कि नमस्कार दोस्तों बहुत-बहुत स्वाबत है आप सभी का हमारे इस यूटुब चैनल स्मार्ट टेंग में दोस्तों आज किस वीडियो में हम बात करेंगे कि caste के बारे में जो डिजिटल स्रीवा सर्फिसय का be expensive होता है उसका इड हम फ्री बिल基本 फ्री तरीके से प्राक्ट कर सकते हैं उसी की जानकारी आज इस वीडियो में जानेंगे और किस तरह कर सकते हैं इस बारी भी जाने तो चलिए दुस्तों शुरुवात करते हैं और शुरुवात करने से का ID password प्राप्त करना चाहते हूँ वो फ्री तो आपको आपका जो भी CSC का Common Service Center का जो भी काम होता है वो आपको अपने Mozilla Firefox में ही आपको अपने सारा काम करना होगा यही से आपको आपकी ID जनरेट करने होगी क्योंकि जो new ID password प्राप्त करने के लिए जो आज first time home होता है वो आपका इसी Mozilla Firefox से ही सम्मिट होगा और भरेगा तो चलिए दोस्तों सबसे पहले तो हम अपना ब्राउजर खोले लेते हैं जो कि Mozilla Firefox है और इसके बाद इस पर Google उपन कर लेंगे गोगल पर सर्च करेंगे और register csc.gov.n अगर इतना याद ना हो तो csc.gov.n सर्च कर देगे यहां पर कुछ इस तरह से लिंक अविलबल होंगी तो हमें यहां पर फर्स्ट नंबर का csc village registration ठीक है न तो यहां पर select कर लेना है फर्स्ट नंबर का जो option हुगा उसे select कर लेंगे इसके बाद देखिए यह पही side open हो गई है registered csc.gov.in इसके बाद हमें यहीं पर जो apply form होता है registration user id password का तो उसका form हमें यहां से apply करना हुगा ठीक है न फर्स्ट नंबर पर यह apply option मिल जाएगा इसके बाद हम देखिए यहां पर कुछ notice दिया रहता है कि अगर आप जो csc का id password प्राप्त करना चाहते हो तो आपका जो आधार काड है उसमें आपका mobile number और email id registered होना चाहिए ठीक है न दोस्तों इसके बाद हमें यहां पर अपना आधा number डालना है और OTP select करना है और यहां पर जो यहां पर picture id दिया गया है उसको डालना है और submit कर देना है इसके बाद हमारे पास एक OTP आएगा तो mobile पर या email ID पर तो हमें वो OTP यहां पर डाल देना है और submit कर देना है इसके बाद आपके सामने एक form भरने के लिए आ जाएगा जिसमें पांच स्टेप होंगे जहां पर आपको कुछ जरूरी documents की जरूरत पढ़ेगी मैं आपको बता दीता हूं किन-किन documents की आपको जरूरत पढ़ने वाली है देखिए पहले documents जैसे की कुछ पिच्चरों की आपको जरूरत पड़ेगी मैं आपको देखा रहा हूँ यहां पर किन किन चीजों की जरूरत पड़ने वाली है और सबसे पहले तो देखिए हमें जरूरत पड़ेगी हमें एक चेक की ठीक है ना आप जिस भी बैंक अकाउंट खाते का नंबर डीटेस डालते हो उसकी एक पास्बोक आपको अपलोड करनी है साती साथ यहां पर आको एक उसी बैंक अकाउंट का च Real करवा ना है और उस चैक को कैंसल कर दीना है तो को हम बोलते हैं cancel check तो cancel check को हमें upload करना है बहाँ पर ठीक ना भही पर आपको एक passbook भी upload करनी हुग यो pen card upload करना हुआ और साथी साथ कुछ इस तरह का cancel check upload करना है ठीक ना जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर आप screen में देख पा हैं आपको एक खाली ब्लैक चेक लेना है उसी अकाउंट का उसी अकाउंट के थुरू आपने order करवाया हो और यहाँ पर दो लाइन ऐसी pen से खीच दीजीगा इसके बाद उस पर cancel लिख दीजीगा तो आपको जो बन जाएगा ठीक है ना और और इसके बाद आपको जोबत पढ़ेगी pen card की और इसके बाद आपको जोबत पढ़ने वाली अपने दोकान सौफ जो भी आपकी सौफ है दोकान उसके अंदर का एक फोटो और उसके बाहर का फोटो ठीक है ना एक फोटो बाहर का एक फोटो अ अंदर का ठीक ना इसके बाद आप अपने अनुसार जो भी जो भी सुख्दाएं हो आपकी दुकाने उस सुख्दाओं को टिक करेगगा और आपका रिफरेंस आईडी चनेरेट हो जाएगा ठीक ना इसके बाद आपने जो भी अपने रेजिस्टीड आईडी दी हो भी Gmail आई और इस message के बाद आपकी लगभग 25 से 40 दिन के अंदर अंदर आपके पास आपका user id पासबर्ड आ जाएगा email id के चलिए जिसको आपको इस जगहाई पर login भी कर सकते हो देखिए आपको site बता देता हूं direct कहाँ पर आपको login करना है देखिए आपको digitalseva.csc.government.int यहाँ पर आपको login का option मिल जाएगा देखिए मेरा mouse का cursor जहां पर जा रहा है बहां पर आपको login का option मिल जाएगा मिल जाएगा और जहाँ पर आपको 200 से अधिक सुबधाएं आपको मोहिया करवाई जाती है मूधी सरकार के द्वार यह जो csc यह common service center जो होता है वो आल इंडिया के लिए होता है तो यहाँ पर आपको सभी तरह की pen card, आधार card, IRCTC ऐसी सुबधाएं आपको मिलती रहेंगी और भी कई ऐसी सुबधाएं मिलेंगी जो कि आपको कहीं पर नहीं मिलेंगी और साथी साथ अगर आप एक online soft चलाते हो तो आप एक बहतरी income का साधन भी बन सकेगा तो चलिए दोस्तों अगर आपको csc center id possible लेने में कोई भी परिशान ही आती है तो आप मुझे comment box में बता सक करते हूं मैं पूरी कोशस करूंगा कि आपके सवालों को जवाब दे सकूं तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेस्ट वीडियो में धन्यवाद